अगर आपके घर में डेढ़ से दो साल की उम्र का बच्चा है और आप उसे रोटी खिलाना चाहते हैं तो आज मैं आपको बहुत ही आसान सा तरीका बताऊंगी जो खुद मैं अपने बच्चे के लिए यूज़ करती हूँ और मैं उसे दिन में दो बार ऐसे रोटी आराम से खिला देती हूँ और वो आराम से खा लेता है। तो अगर आप इस वीडियो को ध्यान से देखें, मैंने क्या किया है, मैं जब भी रोटी बनाती हूँ तो आधी रोटी को छोटा छोटा तोड़कर दही में डाल के उसे ढक के 15 से 20 मिनट के लिए साइड पे रख देती हूँ। उससे क्या होता है, रोटी दही में बहुत ही सॉफ्ट हो जाती है और उसी के साथ मैं लेती हूँ सब्ज़ी। अब मैं घर में वो सब्ज़ी बनाती हूँ जो मैं अपने बच्चे को मैश करके इजीली खिला सकूँ और बिना मिर्च के बनाती हूँ। अब इन दोनों को अच्छे से मिक्स करके स्पून के साथ मैं बच्चे को खिलाती हूँ। बच्चा आराम से खा लेता है। अब आपने एक बात का ध्यान रखना है बच्चे को खिलाते वक्त कि आपके बच्चे की उम्र और उसकी टीथ की ग्रोथ क्या है। क्या आपका बच्चा मैश की हुई रोटी को अच्छे से चबा के खा सकता है, इस बात का आपने ध्यान रखना है। उसके अलावा आप जो भी सब्ज़ी बनाएं, मेक श्योर करें कि वो सीजनल हो, क्योंकि सीजनल वेजिटेबल्स बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड करती है बच्चे को। उसके अलावा बच्चा ये रोटी खा के संतुष्ट रहता है और माँ भी संतुष्ट रहती है और बच्चे का पेट भी भर जाता है।